हेलो गाइस, तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि एक ORDINARY RING COUNTER जो कि SELF STARTING नहीं है उसको हम SELF STARTING कैसे बना सकते हैं। तो ORDINARY RING COUNTER क्या होता है, चार फ्लिप फ्लॉप यहाँ आप लगा दीजिए, ये तो शिफ्ट रजिस्टर हो गया, ठीक है। ORDINARY RING COUNT, ORDINARY RING COUNTER में क्या होता है, यहाँ से लेके हम यहाँ बनाते हैं और यहाँ हमें बंद देना पड़ता है, इनिशियल रिक्वायरमेंट यहाँ बंद देने की होती है। तो हम क्या ऐसा कॉन्फ़िगरेशन बना सकते हैं इस चीज़ को SELF STARTING बनाने के लिए, एक एडिशनल सर्किट हम ऐसा जोड़ सकते हैं कि जिससे कि यहाँ पे वन अपने आप आ जाए, वन अपने आप आ जाए। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, देखिए टॉपिक का नाम है SELF STARTING ORDINARY RING COUNTER। Okay, तो इसका कैरेक्टरिस्टिक्स कैसा होता है, ये Q A, Q B, Q C और क्यू डी के लिए जो वैल्यू आती है हमें पहले वन देना पड़ता है इनिशियली, इट्स रिक्वायर्ड, हमें अलग से देना पड़ता था, बाकी सब जीरो रहता था। फिर ये शिफ्ट होके वन, फिर ये zero because of this connected, और फिर ये वैल्यू रिपीट होने लगता था। तो ये मॉड फोर आता था, ये Q A, Q B, Q C, Q D. तो हमें क्या करना है कि जैसे ये तीन जीरो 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 हो, जैसे यहाँ पे जीरो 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 हो, हमें किसी तरह यहाँ वन ले आना है। तो हमें इसके लिए क्या करना पड़ेगा, या हमें यूनिवर्सल गेट का अगर यूज करें तो यहाँ से जीरो लो, यहाँ से जीरो लो, यहाँ से जीरो लो, तीनों का यूज हमें होना चाहिए। तो हमें चाहिए आउटपुट में वन, जिसको हमें यहाँ जोड़ना है। तो हमें कौन सा गेट लगाना पड़ेगा यूनिवर्सल गेट में, हमें लगाना पड़ेगा एक नॉर गेट, ये नॉट और ये और नॉर गेट। तो अपने आप जब ये कंडीशन आएगा, जीरो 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 का कंडीशन आएगा, यहाँ पे अपने आप बंद हो जाएगा, बंद हो गया तो ये जो है SELF STARTING ORDINARY RING COUNTER बन जाएगा। Okay, hope it is clear. बाकी यहाँ पे आप क्लॉक लगा दीजिएगा और ये जो शिफ्टिंग प्रॉपर्टीज होगी वो कैसे होगी, क्यू ए का पहले ये वन हो रहा है, हाई हो रहा है, ओके। क्यू बी के लिए ये सेकंड में हाई हो रहा है, इस, इसको देखेंगे हम और ड्रॉ करेंगे। क्यू जो सी है उसके लिए हम ये कॉलम देखेंगे और ड्रॉ करेंगे, और क्यू जो डी है वो ये, और फिर ये रिपीट होगा, फिर ये रिपीट होगा। होप इट इज़ क्लियर। मिलते हैं अगले वीडियो में।